So hello and welcome you all, I am Rohit from Mahajan Trader. So guys, आज हम बात करने वाले हैं zomato एलटीडी के बारे में। तो गाइस, राकेश झुनझुनवाला ने काफ़ी बड़ी बड़ी बातें इस पर कही हैं, उन बातों के बारे में डिस्कस करेंगे। क्या उन्होंने अपने जो अभी के इंटरव्यू में जो उन्होंने कहा है उसके बारे में मैं बताने वाला हूँ। उससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लेना फॉर शेयर्स के अपडेट्स के लिए, शेयर्स के लेटेस्ट न्यूज़ के लिए। तो गाइस वीडियो को शुरू करते हैं। zomato एलटीडी, पहले बात करेंगे करंट प्राइस के बारे में। करंट प्राइस अगर देख लिया जाएगा इस तो यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ चौंतीस रुपये सत्तर पैसे का करंट प्राइस इसका चल रहा है। वही अगर देखें ज़ीरो पॉइंट पिचहत्तर पैसा स्टॉक गिरा है, साथ ही ज़ीरो पॉइंट फिफ्टी फाइव परसेंट की गिरावट के साथ नीचे आया है। और राकेश झुनझुनवाला ने अभी एक इंटरव्यू में उन्होंने कहा है, आ, उनसे कहा गया था कि कुछ स्टॉक्स के बारे में जो कॉल आ, मांगा था, जो उनका इंटरव्यू ले रही थी इंटरव्यूअर ने उनका कॉल मांगा था, तो उन्होंने कई स्टॉक्स के नाम लिए थे, बट उन्होंने zomato जैसे कंपनी का नाम लिया, zomato का उन्होंने नाम लिया और कहा कि कोई उनके पास गया था, उन्होंने कहा कि क्या करें, ख़रीदे या नहीं, तो उन्होंने एक zomato के बारे में कहा कि बेचना मत, बेचने का समय नहीं है, ख़रीदने का समय है। तो इससे क्लियरली पता चलता है कि zomato काफ़ी सस्ते में मिल रहा है, अभी एक सौ चौंतीस रुपये में मिल रहा है। अगर आप अभी ख़रीदते हो तो काफ़ी तगड़े रिटर्न बन सकते हो और काफ़ी बड़े-बड़े टारगेट्स भी इसमें दिए गए हैं। तो गाइस वही आगे बढ़ते हैं और आगे देखते हैं कि आप देख सकते हो यहाँ पर एक महीने में तीन रुपये ऑलरेडी गिर चुका, तीन रुपये बीस पैसे तक और टू पॉइंट थर्टी टू परसेंट की गिरावट के साथ। वही छः महीने के टाइम फ्रेम पर देखें आठ रुपये सत्तर पैसे तक स्टॉक में तेज़ी आई है, सिर्फ आठ रुपये सत्तर पैसे ही बढ़ा है और परसेंटेज में सिक्स पॉइंट नाइनटीन परसेंट की तेज़ी के साथ। वही अगर यहाँ पर देखा जाएगा इस ओपन कहाँ हुआ था, एक सौ पैंतीस रुपये नब्बे पैसे पे ओपन हुआ था, एक सौ सैंतीस रुपये तीस पैसे का हाई लगाया, एक सौ तैंतीस रुपये सत्तर पैसे का लो लगाया है। मार्केट कैप अगर देखा जाए तो मार्केट कैप से ही पता चलता है कि एक लार्ज कैप शेयर है। मार्केट कैप 1.02 लाख करोड़ के आसपास है, एक लाख करोड़ के आसपास का मार्केट कैप, जो कि इसे लार्ज कैप शेयर बनाता है और काफ़ी बड़ी बात है। वही गाइस आगे बढ़ते हैं और देखते हैं बावन वीक के हाई का देख लेते हैं। तो 144 का हाई लगाया था और इसके हाई लेवल से काफ़ी सस्ते में मिल रहा है। और रेजिस्टेंस लेवल देख लें तो रेजिस्टेंस लेवल के बारे में गाइस अगर मैं बताऊं तो यहाँ पर रेजिस्टेंस लेवल अगर आप देखो तो फर्स्ट रेजिस्टेंस लेवल यहाँ पर आप देख सकते हो एक सौ छत्तीस रुपये सत्तानवे पैसे के आसपास का है। सेकेंड रेजिस्टेंस लेवल एक सौ अड़तीस रुपये तिरानवे पैसे के आसपास। थर्ड रेजिस्टेंस लेवल है एक सौ चालीस रुपये सत्तावन पैसे के आसपास। तो ये कुछ रेजिस्टेंस लेवल थे जो हमने डिस्कस किए। उसके बाद बात करते हैं सपोर्ट लेवल्स के बारे में। तो गाइस सपोर्ट लेवल अगर देखा जाए तो यहाँ पर फर्स्ट सपोर्ट लेवल आप देख सकते हो स्क्रीन पर कि एक सौ तैंतीस रुपये सैंतीस पैसे का फर्स्ट सपोर्ट लेवल है। और गाइस वही अगर सेकंड सपोर्ट लेवल की मैं बात करूँ, एक सौ इकतीस रुपये तिहत्तर पैसे के आसपास का है। और जो थर्ड सपोर्ट लेवल है एक सौ उनतीस रुपये सतहत्तर पैसे के आसपास का यहाँ पर दिख जाएगा। तो गाइस ये सपोर्ट लेवल के बारे में हमने डिस्कस कर लिया है और सपोर्ट लेवल भी काफ़ी तगड़े हैं। और देखा जाए तो सपोर्ट लेवल से हमें क्लियरली यहाँ पे आइडिया हो जाता है कि स्टॉक को हमें होल्ड रखना है कि कहाँ तक होल्ड रखना है। तो एक कुछ जो बातें होती हैं वो क्लियर हमें हो जाती हैं। गाइस वही अगर देखें प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में तो प्राइस परफॉर्मेंस इसका क्या कुछ है, तो वही अगर वन वीक का प्राइस परफॉर्मेंस अगर देखा जाए तो यहाँ पर माइनस में जाता हुआ दिखेगा, या फिर वन मंथ का देखा जाए तो माइनस में जाता हुआ ही यहाँ पर नज़र आने वाला है। तो यहाँ पर वन वीक का देखें तो वन वीक का आप देख सकते हो यहाँ पर minus one point fifty three percent तक माइनस में है। वही अगर वन मंथ का देखा जाए minus six point thirty two percent के तक नीचे की ओर जाता हुआ नजर आ रहा है, तो माइनस में काफ़ी दिखाई दे रहा है गाइस। वही अगर बात करें यहाँ पर ट्रेड वैल्यू की, तो ट्रेड वैल्यू भी एक इंपॉर्टेंट चीज़ है और ट्रेड वैल्यू के हिसाब से अगर देखा जाए तो ख़रीदारी काफ़ी तगड़ी चल रही है, ख़रीदारी काफ़ी हद तक बढ़ती हुई नज़र आ रही है और हो सकता है कि आने वाले टाइम में और बढ़े और काफ़ी तगड़े रिटर्न हमें ZOMATO में मिलते रहें। तो वन we one month का अगर एवरेज देखें तिहत्तर लाख के समथिंग का यहाँ पर दिख जाएगा कॉम्बिनेंट डिलीवरी, दो करोड़ के समथिंग की दिख जाएगी आपको यहाँ पर ट्रेड वैल्यू। वही अगर वन वीक का एवरेज अगर देखेगा इस तो यहाँ पर उनसत्तर लाख के समथिंग का यहाँ पर ट्रेड वैल्यू है और अड़तीस लाख के समथिंग का यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी है। वही एस्टरडे की अगर मैं बात करूँ, आज से मैं परसों के दिन परसों के दिन की मैं बात करूँ तो यहाँ पर सेवेंटी टू लाख के समथिंग का ट्रेड वैल्यू के साथ ही कॉम्बिनेंट डिलीवरी भी अच्छी है, इकतालीस लाख के समथिंग, और ये धीरे धीरे बढ़ने की कोशिश कर रहा है, बढ़ गया है। और वही देखा जाए परसों के दिन की ही और काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, लगभग 93 लाख के समथिंग यहाँ पर ट्रेड वैल्यू आपको दिख जाएगी। और जो कॉम्बिनेंट डिलीवरी है वो 51 लाख के समथिंग है। तो यहाँ पर कॉम्बिनेंट डिलीवरी और जो ट्रेड वैल्यू है काफ़ी लेवल्स में चल रहे हैं और मंडे के दिन ये और भी बढ़ सकता है। वही गाइस आगे बढ़ते हैं तो ZOMATO के लिए टारगेट्स भी दिए गए हैं।
आप देख सकते हो एक सौ पचहत्तर रुपये का टारगेट ऑलरेडी दिया गया है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है गाइस। और बाइंग के लिए देख सकते हो हंड्रेड परसेंट लोगों का कहना है बिल्कुल आप zomato को बाय कर सकते हो लॉन्ग टर्म के हिसाब से। रेवेन्यूज़ की बात करें, रेवेन्यूज़ भी अच्छा खासा बढ़ा है 2015 से लेकर 2020 तक, क्योंकि आप देख सकते हो 2015 में 78 करोड़ का रेवेन्यू था, 2018 में तीन सौ इकहत्तर करोड़, 2019 में ज़्यादा बढ़ गया है एक हज़ार एक सौ उनसाठ करोड़, 2020 में 2336 करोड़ और 2021 में नीचे की ओर गिरता हुआ भले ही नज़र आ रहा है, बट आप देख सकते हो तो भी 1713 करोड़ के आसपास ये चल रहा है। भले ही नेट प्रॉफिट में गिरावट आई हो, यहाँ पर आप देख सकते हो 2015 में गिरावट की अगर बात करूँ नेट प्रॉफिट में तो माइनस इकहत्तर करोड़ के समथिंग तो यह गिर गया था, काफ़ी हद तक गिर गया था। और 2018 की बात करें तो माइनस अठहत्तर करोड़ यहाँ पर गिरता हुआ नज़र आ रहा है। और 2019 की ही बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हो माइनस पाँच सौ सत्तर करोड़ के आसपास नीचे है और 2020 में माइनस दो हज़ार चार सौ इक्यावन करोड़ के आसपास है। और यहाँ पर 2021 में नेट प्रॉफिट यहाँ पर डाउन ही है, माइनस आठ सौ छत्तीस छियासी करोड़। तो गाइस यहाँ पर क्लियरली माइनस में भले ही दिख रहा है, बट जो हर्ष राकेश झुनझुनवाला ने जो कहा है, जो उन्होंने कॉल दिया है, तो उससे काफ़ी कुछ क्लियर हो गया था कि zomato आगे बढ़ने वाला है। क्योंकि उन्होंने आज से 4 या 5 महीने पहले ही जब कोविड चल रहा था, ज़्यादा पीक पर था, तभी उन्होंने कहा था कि जो होटल्स है, होटल सेक्टर है, वो काफ़ी बढ़ने वाला है। तब इंडियन होटल का प्राइस चल रहा था समथिंग 130 के समथिंग, और यहाँ आप देख सकते हो अभी का अगर देखा जाए 190 के आसपास दिखाई दे देगा। तो उन्होंने तब भी कहा था, तब किसी ने ख़रीदा नहीं था, और अब भी zomato के बारे में कहा है तो zomato को अभी कोई ख़रीदेगा नहीं। अगर आप ख़रीदते हो तो काफ़ी तगड़े रिटर्न आप बना सकते हो। सो गाइस वीडियो पसंद आया हो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। Thank you.